नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। मार्केट का सेंटीमेंट बहुत ही अच्छा नजर आता है। Large cap, mid cap, small cap, हर एक इंडेक्स में तेजी नजर आती है और हर सेक्टोरल इंडेक्स में भी आपको तेजी नजर आती है। Nifty 50 16,700 के ऊपर क्लोज हो चुका है, 0.41% की तेजी है। निफ्टी बैंक 0.03% ऊपर, निफ्टी मिड कैप भी 1% से ज़्यादा की तेजी दिखा रहा है, जिसके कारण एडी रेशियो भी हमें एडवांस के फेवर में जाता हुआ नजर आता है। कमोडिटी के बारे में बात करें, क्रूड ऑयल में 0.7% की तेजी है, नेचुरल गैस ऑलमोस्ट 2% ऊपर है, गोल्ड 0.3% नीचे है, सिल्वर में 0.7% की तेजी दिखाई पड़ती है। करेंसी के बारे में बात करें तो करेंसी में फिलहाल एक बड़ा मूवमेंट देखने को मिला है। बहुत टाइम से करेंसी कॉन्सोलिडेट ही कर रहा था, लेकिन फिलहाल हमें रुपी में स्ट्रेंथ बढ़ती हुई नजर आती है, जो कि ऑफकोर्स एक बहुत ही अच्छी बात है। आप देख पाएंगे 0.72% की गिरावट नजर आती है। ये गिरावट एक्चुअली 1% से नीचे है, लेकिन करेंसी में मूवमेंट कम होता है, इसलिए ये मूवमेंट भी बड़ा माना जाता है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो ग्लोबल इंडाइसेस में फिलहाल फ्लैट सा माहौल दिखाई पड़ता है और स्लाइटली नेगेटिव सेंटीमेंट दिखाई पड़ता है। निफ्टी के चार्ट पर हमें क्लियरली नजर आता है शुरुआत अच्छी देखने को नहीं मिली, शुरुआत में हमें गिरावट देखने को मिली थी। दो दिन से जो थोड़ी सी गिरावट हो रही है वही सेंटिमेंट आपको कंटिन्यू रहता हुआ नजर आया था। यहाँ पर गिरावट हुई, लेकिन उसके बाद एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला, एक अच्छी तेजी देखने को मिली और कंटिन्यूअसली मार्केट हमें ऊपर जाता हुआ नजर आया है और लास्ट में ऊपर के साइड पर ही कॉन्सोलिडेट होते हुए मार्केट ने क्लोजिंग दिखाई है। डेली कैंडल पर देखेंगे तो आप देख पाएंगे एक अच्छा हैमर टाइप का कैंडल बनता हुआ नजर आता है। आज एक नया ऑल टाइम हाई भी हमें दिखाई पड़ता है, 16,700 के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली है, तो ऑफकोर्स सब कुछ यहाँ पर पॉजिटिव ही नजर आता है। आरएसआई 70 प्लस है, सारे मूविंग एवरेज के ऊपर Nifty 50 हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है, तो इंडेक्स लेवल पे अच्छी तेजी बनी हुई है, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन होता हुआ नजर आता है, तो हमें भी स्टॉक स्पेसिफिक होना चाहिए और अच्छे शेयर्स को लॉन्ग टर्म के लिए पिक करना चाहिए। न्यूज़ के बारे में बात करें तो विप्रो ने डेटा रोबोट के साथ पार्टनरशिप की है टू डिलीवर ऑगमेंटेड इंटेलिजेंस, तो विप्रो के लिए बहुत ही अच्छी बात बनकर आती है। इन्फोसिस पब्लिक सर्विसेज ने, जो कि एक इन्फोसिस की सब्सिडरी है, उसने लेगेसी मॉडर्नाइजेशन डील बैक की है फ्रॉम मैनिटोबा पब्लिक इंश्योरेंस। ये कनाडा का एक प्रोविंस है जहां से एक अच्छी डील यहां पर इन्फोसिस को मिलती हुई नजर आती है, तो इन्फोसिस के लिए पॉजिटिव न्यूज़ बनकर आती है। ADF Foods में आज हमें तेजी देखने को मिलती है, उसका रीज़न है कि यूएस का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क वो स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, तो ADF Foods के लिए भी एक अच्छी बात है, एक अच्छा small cap mid cap category stock ये निकल कर आता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.